गाइस, मैं अनुसुम स्वागत करती हूँ आपका स्मार्ट प्रिपरेशन में। और ये है खेल और खिलाड़ियों से पूछे जाने वाले कि एक ही किस कौन कौन प्रमुख खेल है और उस खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं। इस टाइप के हर एक एग्ज़ाम, चाहे यो रेलवे हो या फिर ट्रिपल एस सी हो, C G L, C H S L या, या फिर कोई भी स्टेट गवर्नमेंट के एग्ज़ाम हो, सब में एक क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट बनता है। और ये बार बार कन्फ्यूजन रहता है किसमें कितने खिलाड़ी होते हैं, हमेशा भूल जाते हैं आदमी। और इसके लिए बहुत सारे Trick भी हैं, ऐसा भी नहीं कि मैं ही पहली बार ला रही हूँ, बहुत सारे Trick हैं। लेकिन अगर एक Trick जो बनाते हैं उस Trick को याद करना भी एक भारी मुश्किल हो जाता है। उस Trick को याद करो, जब वो क्वेश्चन आता है तो फिर उस Trick को याद करने के बाद वो फिर Trick में बैठाओ कि हाँ इसमें कौन से होंगे, इसमें एक तो टाइम ज़्यादा लग जाता है। इससे बेस्ट है कि जो मैं लेके आई हूँ ये इससे बेस्ट तरीका है। बस क्वेश्चन को देखो किस खेल में कितने खिलाड़ी थे, उसी वर्ड में उसके खिलाड़ी का Trick छुपा हुआ है, ठीक है। बस इसी से याद करना है आपको कि कितने खिलाड़ी होते हैं। आप सब देख सकते हैं सारे खेल हैं, ये सबसे प्रमुख खेल हैं जिससे पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। अगर आप पहली बार चैनल पर आए हैं तो ये सब्सक्राइब बटन दबाकर ज़रूर से आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर साथ ही साथ इसके बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि आपको आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके, ठीक है। तो कंटिन्यू करते हैं आज का सेशन। इसे Trick को जो बताने जा रही हूँ उसके पहले आप ये तीन खेल हैं, देखिए ये सारे खेल हैं, यानी कि हॉकी, फुटबॉल और क्रिकेट, इसमें ग्यारह होते हैं। टेबल टेनिस, टेनिस इसमें एक या दो होते हैं और रग्बी फुटबॉल में फिफ्टीन होते हैं। ये आपको याद रखना है, ठीक है, ये आपको याद करना पड़ेगा। और इसमें तो बेसिक है कि क्रिकेट का आप पता कर सकते हैं, सभी क्रिकेट का सबको पसंद, पसंदीदा खेल होता है, तो इसका ग्यारह है। फुटबॉल हॉकी का होता है, हॉकी हमारे राष्ट्र खेल है। इसके अलावा टेबल टेनिस में एक या दो होते हैं, रग्बी फुटबॉल में फिफ्टीन होते हैं। इसके अलावा जो बचते हैं उस पर मैं आपको Trick बताती हूँ, उसी वर्ड में उसके खिलाड़ियों की संख्या छिपा हुआ। जैसे कि पहला है, पहला देखिए पोलो। पोलो में प को देखिए, प जो है फोर की तरह लग रहा है आपको, यानी कि इस प से स्टार्ट हो रहा है तो ये हो गया इसमें फोर। पोलो में फोर खिलाड़ी होते हैं। नेक्स्ट देखते हैं बास्केटबॉल। अब बास्केटबॉल को आप देखिए, बास्केटबॉल में क्या है, ये जो ट है, देख रहे हैं ट, इस ट को ऐसे है, ऐसे, यानी कि उल्टा पाँच दिख रहा है, इसको हम ऐसे कर दिए, उल्टा पाँच को सीधा पाँच कर दिए, यानी कि इसमें पाँच होते हैं बास्केटबॉल में। नेक्स्ट है वॉलीबॉल, वॉलीबॉल में छः होते हैं। अब इसका क्या है तरीका, तो इसमें देखिए आप ये ल, यहाँ भी ल, इन दोनों में ल ऐसे है, ठीक है। अगर इन दोनों को हम ऐसे करके ऐड कर दें, थ्री थ्री प्लस सिक्स हो गया, वॉलीबॉल में सिक्स। नेक्स्ट है कबड्डी में कितने होते हैं, सात। अब इसको कैसे याद करें, ये देखिए ड, कबड्डी, कबड्डी होता है डी, तो जैसे थ्री डी होता है, फोर डी होता है, फाइव डी होता है, उसी तरह सेवन डी से इसको याद कर लीजिए, कबड्डी सेवन डी, ठीक है, सेवन खिलाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है वाटर पोलो।
वाटर पोलो में सेवन होते हैं। अब इसमें देखिए पोलो छोटा है, इसमें कम है, वाटर पोलो बड़ा है, इसमें ज़्यादा है, एक और वर्ड जुट गया। तो इसको याद करने के लिए पी और प और ल, प यानी कि चार और ल यानी कि थ्री, जैसे अभी मैंने यहाँ बताया था वॉलीबॉल के लिए, उसी तरह हो गया, दोनों को मिला के सेवन, ठीक है। तो ये याद करने का तरीका है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा पोलो और वाटर पोलो में, ठीक है, सेवन हो गया। नेक्स्ट है नेट बॉल। अब नेट बॉल को कैसे याद करें? नेट बॉल को याद करने का तरीका है, नेट बॉल में कितने हैं? सेवन। ये जो आपको न दिख रहा है इसी को बस बढ़ा दीजिए, हो गया आपका नेट, पहले ही लेटर से, नेट से, नेट बॉल से सेवन हो गया, सेवन होते हैं इसमें। नेक्स्ट है जिम्नास्टिक। अब जिम्नास्टिक को कैसे याद करें? इसमें एट है। ये देखिए क, क को इसमें मिला दिए, यानी कि ऐसे है, ऐसे मिला दिए, इस लाइन को हटा दो, यानी कि ये एट हो गया उल्टा, यानी कि एट, जिम्नास्टिक में एट। नेक्स्ट है आपका बेसबॉल, नहीं खो खो, खो खो में कितने होते हैं? नाइन होते हैं। अब इसके लिए बस ये जो आपका ख के नीचे ये व की तरह इसी को बस ऐसे कर दीजिए, हो गया नाइन, ठीक है, इसमें नाइन होते हैं। नेक्स्ट है आपका बेसबॉल। अब बेसबॉल में नाइन होते हैं। अब इसके लिए क्या करें? इसके लिए होगा आपका, ये देखिए बेसबॉल जो खेलते हैं ना, ये स्टिक से खेलते हैं, ये स्टिक होता है, उसे बॉल को मारते हैं, इसमें बेसबॉल में होता है। ये कहाँ का राष्ट्रीय खेल है? ये यूएस का, यूएसए का राष्ट्रीय खेल है। तो ये जैसे स्टिक है, ये स्टिक हो गया आपका, ऐसे लगा दीजिए और बॉल को यहाँ लगा दीजिए, क्या हो गया, क्या बना, नाइन बना। ऐसे भी कर सकते हैं या फिर बी को तो लग बी को ऐसे कर दीजिए, या ज़्यादा बेस्ट तरीका है इसको याद रखिए, जो इसको जो स्टिक होता है उसे हम बॉल को मारते हैं तो वो स्टिक बनाए और यहाँ बॉल लगा दिए, हो गया आपका नाइन, ठीक है। तो ये थे आपको याद करने का तरीका। मैं एक बार आपको रिपीट फिर से कर देती हूँ, तो रिपीट करने के लिए तो इसके, इससे बेस्ट तरीका सारे को याद करने के लिए और कोई नहीं हो सकता। तो देख लीजिए, स्टार्ट करते हैं फिर से। ये क्या है आपका पोलो, पोलो को कैसे, पोलो यानी पी, प यानी फोर, ये हो गया फोर। बास्केटबॉल को कैसे, टी का उल्टा, ट का उल्टा यानी कि ऐसे था, ये हो गया ट, तो ट को उल्टा किया, ये फोर फाइव हो गया। ये आपका वॉलीबॉल में क्या था, वॉलीबॉल में ये ल, ये ल यानी कि थ्री प्लस थ्री सिक्स हो गया। हम्म यार कबड्डी में क्या था, three D four D six D था ना ऐसे, तो इसे फोर सेवन डी हो गया ये। वाटर पोलो में ये प यानी कि फोर और ल यानी कि थ्री, जैसे कि थ्री यहाँ पर था यानी कि फोर प्लस थ्री सेवन। फिर ये हो गया नेटबॉल में सेवन, सेवन कैसे, न को आप बढ़ा दीजिए इसी को, यही हो गया आपका सेवन। जिम्नास्टिक कैसे, क को आप मिला दीजिए यानी कि ये हो गया एट, ठीक है। ख खो खो में नाइन होते हैं यानी कि ये ख का जो वह है इसको बढ़ा दीजिए, नाइन हो गया। बेसबॉल में जो स्टिक से खेला जाता है उस पर बॉल को चिपका दीजिए, नाइन बन जाता है यानी कि बेसबॉल। इससे बेस्ट तरीका इसके लिए हो नहीं सकता। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, और अगर कुछ इम्प्रूवमेंट चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, ठीक है। तो thank you friend, bye bye and take care.